महीनों बाद भारत और चीन के विदेश मंत्री आमने सामने हुए। महीनों बाद दोनों की बातचीत हुई। Tajikistan के Dushanbe में विदेश मंत्री S Jaishankar चीन के विदेश मंत्री वांग यी से मिले हैं। करीब एक घंटे तक दोनों की बातचीत हुई और बातचीत का फोकस LAC पर टकराव रहा। S Jaishankar ने चीन के विदेश मंत्री से साफ बात की है, LAC के Status Quo में एक तरफा बदलाव भारत को मंजूर नहीं है। बॉर्डर पर हालात बेहतर होने चाहिए। ये रिश्ते सुधारने के लिए बहुत जरूरी है। दोनों देश सैन्य स्तर की बातचीत जल्द शुरू करने पर राजी हुए हैं। 11 राउंड की बातचीत हो चुकी है, लेकिन अप्रैल से अब तक कोई बातचीत नहीं हुई। अब विदेश मंत्रियों की मुलाकात से एक रास्ता खुला है, क्योंकि इस वक्त हर तरफ चुनौतियां हैं। Afghanistan में हालात बिगड़ गए हैं। ये इस पूरे इलाके की चिंता होनी चाहिए। ऐसे बिगड़े हालात में बॉर्डर पर टकराव ठीक नहीं है। टकराव से कुछ हासिल भी नहीं होगा। ये चीन ने एक साल में देख लिया है।
भारत के विदेश मंत्री S Jaishankar, चीन के विदेश मंत्री वांग यी और Tajikistan में SCO का मंच। करीब 10 महीने बाद भारत और चीन के विदेश मंत्री एक जगह पर हैं, फेस टू फेस हैं। ये बड़ा चांस है क्योंकि दो सबसे बड़ी चुनौतियां सामने हैं, दो सबसे बड़े मुद्दे सामने हैं। LAC पर टकराव के मुद्दे को लेकर साल भर से ज्यादा हो गया, पक्का समाधान नहीं निकल रहा है। दूसरी तरफ अमेरिका के Afghanistan छोड़ने से हालात बिगड़ गए, तालिबान ने मारकाट मचा दी है। तालिबान तेजी से Afghanistan को अपने कंट्रोल में ले रहा है। 85% इलाका उसके कब्जे में आ गया है। आसपास के देशों में इसी से खलबली मच गई। इसी पर शंघाई सहयोग संगठन की बैठक का फोकस था। भारत ने तो अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है। विदेश मंत्रियों की बैठक में भारत ने सीधी बात कही, Afghanistan में हिंसा रुकनी चाहिए, नागरिकों पर आतंकी हमले रुकने चाहिए, सभी समुदायों का हित देखना चाहिए, पड़ोसी देशों पर खतरा ना हो इसे देखना चाहिए। इन चुनौतियों पर गंभीरता से काम करना होगा। हिंसा से सत्ता पर कब्जा करने को दुनिया नहीं मानेगी। अमन के लिए ईमानदारी से बातचीत हो। बातचीत में ईमानदारी ना हो तो बात नहीं बनती और बिगड़ जाती है। ये सिर्फ तालिबान पर नहीं, ये चीन पर भी लागू होता है। बॉर्डर के टकराव पर चीन ने अब तक यही किया है। 11 बार चीन से सैन्य बातचीत हो चुकी है, 12वीं बातचीत की तैयारी है, लेकिन बातचीत बहुत सफल नहीं रही। बॉर्डर पर लगातार तनाव है।
कुछ दिन पहले WMCC की 8वीं राउंड में तय किया गया कि हिंदुस्तान और चीन के कोर कमांडर्स की मीटिंग, 12वीं मीटिंग तुरंत होगी।
इस मीटिंग में भी मुझे नहीं लगता कि बड़े पैमाने पर कुछ हल निकलेगा, क्योंकि चीन जो है साफ तौर पर दर्शा रहा है कि दमचौक से या दीपसांग प्लेन से पीछे नहीं हटेगा और अगर बातचीत होगी तो केवल और केवल हॉट स्प्रिंग और गोगरा हाइट्स की होगी। हॉट स्प्रिंग और गोगरा हाइट्स डिस्प्यूटेड एरियाज थे ही नहीं, वो पहली बार डिस्प्यूटेड एरियाज बने हैं। लेकिन चीन साफ तौर पे कह रहा है कि जहां तक दमचौक का ताल्लुक है और दीपसांग का है, ये लिगेसी इश्यूज हैं, 2013 से चल रही हैं और इसके ऊपर वो अभी अभी बातचीत के लिए तैयार नहीं है।
कई रिपोर्ट्स में यह दावा किया गया कि पूर्वी लद्दाख में चीन ने फिर घुसपैठ की कोशिश की है, लेकिन भारतीय सेना ने तुरंत ऐसे दावों को गलत बताया। सेना ने यह कहा कि पूर्वी लद्दाख में ना तो कोई घुसपैठ हुई है, ना ही कोई झड़प। जिन हिस्सों पर विवाद है उन पर भारत चीन की बातचीत चल रही है। चीन की गतिविधियों पर भी नजर रखी जा रही है। इसमें किसी तरह की ढील नहीं है। चीन की हरकतों पर सेना की पूरी नजर है, क्योंकि चीन ने बार बार भरोसा तोड़ा है। बातचीत में तय बातों को अब तक नहीं माना है। पिछले साल सितंबर में SCO के मंच पर ही मॉस्को में भारत चीन के विदेश मंत्रियों की मीटिंग हुई थी, जिसमें LAC के विवाद का समाधान निकालने के लिए 5 पॉइंट रोड मैप बना था। इसी में तय हुआ था कि मतभेदों को विवाद नहीं बनने दिया जाएगा। LAC पर तेजी से डिसएंगेजमेंट होगा, सैनिकों के बीच उचित दूरी रखी जाएगी और तनाव कम किया जाएगा। फरवरी में भारत और चीन ने पेंगोंग लेक एरिया में डिसएंगेजमेंट कंप्लीट भी कर लिया था, लेकिन टकराव के दूसरे इलाकों में अब तक डिसएंगेजमेंट अधूरा है।
डेपसांग और गोगरा और हॉट स्प्रिंग से अभी भी तनाव बढ़ा हुआ है और वहां से चीनी जो सोल्जर हैं वो वापस नहीं गए हैं और यथास्थिति अप्रैल 2020 की नहीं हुई है। तो ये एक बड़ा चिंता का विषय है। भारत और चीन इसके ऊपर बातचीत करना चाहेंगे और जो हमारे विदेश मंत्री हैं डॉक्टर S Jaishankar, वो वांग यी इसको बताएंगे कि भाई बहुत जरूरी है कि आप यथास्थिति मेंटेन करें जो कि अप्रैल 2020 में थी और डेपसांग और हॉट स्प्रिंग और गोगरा से भी आप पीछे जाएं।
इसका रास्ता बातचीत से ही निकल सकता है, क्योंकि चीन ने भारत का संयम भी देख लिया, संकल्प भी देख लिया और साहस भी। जितने सैनिक और हथियार चीन ने लगाए हैं, उतने ही सैनिक और हथियार भारत ने भी लगा दिए हैं। चीनी बॉर्डर पर 50,000 एक्स्ट्रा सैनिक लगाए गए हैं। एक्स्ट्रा स्ट्राइक कोर तैनात है। वायुसेना की ताकत बढ़ गई है। मिग सुखोई के साथ राफेल विमान रेडी है। राफेल का दूसरा स्क्वाड्रन भी जुलाई से एक्टिव हो गया। सीमा पर रहने के लिए 11 महीनों से ही सेना के इंजीनियर्स ने उन सुविधाओं को बना लिया है जिसकी प्लानिंग अगले 5 साल में की जानी थी। बॉर्डर पर इंफ्रास्ट्रक्चर एक साल में तेजी से बढ़ा है। फॉरवर्ड जगहों पर कनेक्टिविटी हो गई है। सड़कों का जाल बिछा दिया गया है।
बॉर्डर के ऊपर तनाव बढ़ता जा रहा है। चीन हर दिन नए मिसाइल सिस्टम्स, नए एयर डिफेंस सिस्टम्स, S-400 और नए हवाई अड्डे बना रहा है। ऐसे में हम चीन को ट्रस्ट नहीं कर सकते। तो बड़ा लाजमी है कि इस डायलॉग के बीच में और डिस्कशन के बीच में दोनों विदेश मंत्री हिंदुस्तान साफ तौर पर चीन के रवैये को जांचना चाहेगा।
यानी बॉर्डर पर अगर चीन ने खुद को ताकतवर बनाया है तो भारत ने भी ताकत लगाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। भारत हर तरीके से खुद को तैयार कर चुका है, इसलिए टकराव के रास्ते पर चलकर कुछ हासिल नहीं होने वाला। चीन को यह बात समझनी होगी और भारत ने उसे अच्छे से समझा भी दिया है। गीता मोहन के साथ आज तक ब्यूरो।
तो कम से कम चीन और भारत के बीच से ये गतिरोध चल भी रहा है तो बातचीत का रास्ता कभी नहीं बंद हुआ है। हालांकि एक तरफ होती है सैन्य बातचीत, दूसरी तरफ होती है कूटनीति, और यहां पर कूटनीति के जरिए ही समाधान निकलना है। हमारे साथ हमारी सहयोगी गीता मोहन इस समय जुड़ रही है। गीता, जिस तरीके से इस पूरी बैठक के बाद LAC पर चर्चा हुई, उसे दोनों देशों की तरफ से यह बात सामने रखी गई, लेकिन ज्यादा बड़ा मुद्दा एक Afghanistan का, जहां पर चीन का हस्तक्षेप तो दिखता है, लेकिन क्या उसकी संजीदगी दिखती है? भले ही Afghanistan ने अचानक, अब तालिबान ने जो अपना चेहरा बदलने की कोशिश की है और ये कहने के प्रयास कर रहा है वो कि भाई हम आपके उइगर मुस्लिमों का जो वो है उसके लिए हम यहां पर नहीं उन्हें सेटल करने देंगे, क्या China इन बातों से बेवकूफ बन रहा है या उसे समझ में आ रहा है कि Afghanistan और वहां की तालिबान समस्या भारत और चीन की साझा चुनौती है?
बिल्कुल भी नहीं श्वेता, बिल्कुल उल्टा है। कहीं ना कहीं अगर आप देखें, चीन को एक लेवरेज नजर आ रहा है Pakistan के साथ, तालिबान के साथ जुड़कर Afghanistan में काम करने में। भारत के लिए क्या सही क्या गलत, कितना स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है, वो China के लिए मायने नहीं रखते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जयशंकर अब Dushanbe में हैं, ताशकंद जाएंगे, फोकस Afghanistan ही रहेगा। जाहिर सी बात है कि जब वांग यी से मिले तो Afghanistan ज़रूर एक मुद्दा है जो उठकर आया होगा, जो जिस पर बातचीत हुई होगी। इसके अलावा इंडियन स्टूडेंट्स जो चीन में जाना चाहते हैं उस पर भी बातचीत होनी थी, उस पर डिटेल्स अभी तक नहीं आए हैं। लेकिन ये पूरी जो कूटनीतिक बातचीत हुई है श्वेता, फोकस इसका मिलिट्री डिसएंगेजमेंट ही रहा है, चाहे वो मिलिट्री सोल्यूशन हो ना हो, लेकिन कूटनीति में भी मिलिट्री डिसएंगेजमेंट की ही बात हुई है। LAC में भारत ने चीन को साफ तौर पे कह दिया है कि कोई भी फॉरवर्ड मूवमेंट भारत और चीन के बीच अगर हो सकता है वो तभी हो सकता है जब पैंगोंग एरियाज के अलावा बाकी सारे एरियाज में चीन डिसएंगेजमेंट शुरू कर दे।
क्योंकि इसके पैरेलल ही डेमचौक को लेकर भी एक तस्वीर सामने आ रही थी। हालांकि भारतीय सेना की तरफ से स्पष्टीकरण भी दिया गया है इस बात को लेकर, जो कुछ खबरें निकल आई थी। तो डेमचौक तो 2013 से वहां पर गतिरोध बना हुआ है, तो आज की स्थिति में चीन क्या ओपन भी है इन चीजों के समाधान के लिए, या फिर केवल बातचीत एक परंपरा है जो निभाई जा रही है?
अभी तो परंपरा ही लग रहा है, क्योंकि अगर आप इस बातचीत की भी अगर बात करें श्वेता, तो कोई आउटकम निकल कर नहीं आया, कोई नतीजा नहीं था इस पूरे बातचीत में कि चीन ने कोई कमिटमेंट किया हो कि डिसएंगेजमेंट शुरू कर देगा। अगर आप प्रेस रिलीज देखें, लास्ट सेंटेंस यही था कि दोनों मंत्री फिर से मिलेंगे और ऐसे मेलजोल बढ़ते रहेंगे और होने चाहिए। लेकिन मेलजोल से काम नहीं चल रहा है, क्योंकि पैंगोंग से डिसएंगेजमेंट बहुत पहले हो गया था और अब जो एरियाज हैं जहां पर डिसएंगेजमेंट की ज़रूरत है, वहां पर अगर आप देखें चीन ने बहुत ही कड़ा रुख अपना लिया है और ऐसा लग नहीं रहा कि वो अभी हाल फिलहाल में कहीं पीछे हटने वाला है।
बहुत शुक्रिया गीता मोहन इस पूरी बातचीत के लिए। दरअसल चीन भी गलतियां वही कर रहा है जो एक समय में अमेरिका करता था, यानी कि जब तक आतंक का असर हम पर नहीं पड़ रहा है तब तक हम बेपरवाह रह सकते हैं। चीन ने Pakistan के साथ ये करने की कोशिश की है, नुकसान उसे कुछ कुछ चुकाना भी उसका पड़ता है, लेकिन अब Afghanistan में वो तालिबान के जरिए किस तरीके से जुड़ना चाहता है और फायदा उठाना चाहता है। देखिए, जब से अमेरिका ने Afghanistan से बोरिया बिस्तर समेटा तब से Afghanistan बर्बादी के बम पर बैठ गया। अमेरिका के हटते ही Afghanistan में खून खराबा, मार काट बड़े पैमाने पर शुरू हो गया। तालिबान का कब्जा बढ़ता जा रहा है, क्रूरता बढ़ती जा रही है, आसपास के सभी देशों और मध्य एशिया तक बड़ा खतरा बन गया है। अफगानी सेना तालिबान से लड़ रही है और बड़ी हिम्मत से लड़ रही है, लेकिन तालिबान के साथ Pakistan है। वो तालिबान के लिए लड़ाके एक्सपोर्ट कर रहा है। Pakistan के आतंकी संगठन Afghanistan में लड़ रहे हैं। Afghanistan यही कह रहा है कि तालिबान तो पाकिस्तानी सेना का पपेट है।
पहले 22 अफगान कमांडो से सरेंडर करवाया, फिर इन निहत्थों को सड़क में लाइन से खड़ा किया और कुछ ही सेकंड में इन सभी को गोली मार दी। सड़क पर लाशें बिछ गई। ये तालिबान की क्रूरता का ट्रेलर है। अगर तालिबान फिर से आए तो यही पूरे Afghanistan में होने का डर है, क्योंकि Afghanistan के 85% इलाके में तालिबान ने कब्जा कर लिया है। हजारों परिवारों को उनके घरों से भगा दिया है, घरों पर कब्जा किया जा रहा है, स्कूलों को जलाया जा रहा है। तालिबान के कब्जे वाले इलाके में तालिबानी कानून से सजा दी जा रही है। तालिबान के टारगेट पर काबुल है, वो ज्यादा दूर नहीं है। अभी कंधार पर कब्जे के लिए मारकाट चल रही है। गजनी में भी भीषण लड़ाई चल रही है। पूरे Afghanistan में खून बह रहा है। हालात बिगड़ने से सबको डर है। तालिबान का राज आ जाने पर सबको चिंता है, फिर चाहे वो कोई भी हो। चीन को चिंता है कि उसके शिनजियांग प्रांत के वीगर अलगाववादी लड़ाकों को Afghanistan में पनाह और मदद न मिलने लगे। रूस की चिंता है कि Afghanistan में कट्टरता और खून खराबा बढ़ा तो पूरे मध्य एशिया को खतरा होगा और मॉस्को तक इसका असर पड़ेगा। रूस और चीन की तरह Kazakhstan और किर्गिस्तान को भी Afghanistan में इस्लामिक कट्टरता और खून खराबा बढ़ने से चिंता है। Uzbekistan और Tajikistan जैसे देशों की Afghanistan से लंबी सीमा लगती है। हिंसा बढ़ने पर इन सीमाओं पर शरणार्थी संकट बढ़ेगा।
ये सब देश शंघाई सहयोग संगठन से जुड़े हैं और इसी की बैठक में Afghanistan पर फोकस करके चर्चा की गई और अपनी अपनी चिंताओं को बताया गया। भारत की चिंता यह है कि Afghanistan के विकास में उसने 3 अरब डॉलर से ज्यादा का निवेश किया है। Afghanistan से गहरे संबंधों पर निवेश किया जो अब दांव पर लगा है। तालिबान के आने से हालात बदल जाएंगे, आतंकी संगठन मजबूत होंगे, क्षेत्रीय सुरक्षा को खतरा होगा और Pakistan को एक बढ़त मिल जाएगी।
Afghanistan की बढ़ती वायलेंस से सारी दुनिया चिंतित है, खास करके Hindustan, Russia, Central Asian republics, Saudi Arabia और ईरान। हिंदुस्तान ने बहुत बड़े पैमाने पर वहाँ इन्वेस्टमेंट की हुई है जो $3 बिलियन से ज़्यादा है और हिंदुस्तान नहीं चाहता कि किसी प्रकार से ये इन्वेस्टमेंट ज़ाया हो। Pakistan की और चीन की ज़बरदस्त कोशिश है कि हिंदुस्तान को वहाँ से हटाया जाए और हिंदुस्तान के लिए फ्यूचर रोल ना हो।
क्योंकि Pakistan कितना भी इनकार करता रहे, दुनिया जानती है कि तालिबान को Pakistan सपोर्ट करता है। तालिबान की पूरी लीडरशिप Pakistan में वर्षों से पल रही है। Afghanistan यही कहता है कि तालिबान के नाम पर Pakistan उससे लड़ रहा है। तालिबान के लिए लड़ने के लिए Pakistan अपने लड़ाके एक्सपोर्ट कर रहा है। जैश ए मोहम्मद और लश्कर ए तैयबा जैसे आतंकी संगठनों के आतंकी तालिबान के साथ मिलकर अफगान सुरक्षा बलों से लड़ रहे हैं। खुद Pakistan के एक पश्तून सांसद ने इस नेक्सस की पोल खोली है।
हम जब यहां पर कहते हैं कि यहां से लोग जा रहे हैं, यहां से लोग दहशतगर्द वहां पर एक्सपोर्ट हो रहे हैं, फिर वहां से फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि ये अमरुल्लाह सालेह की जबान बोल रहे हैं। बाबा अमरुल्लाह सालेह जो इल्जामात लगा रहे हैं उसको जस्टिफाई करने के लिए, उसको साबित करने के लिए उसको किसी सबूत की जरूरत नहीं है। आपका अपना वजीर खारजा उस पर मोहर तस्दीक सबत करता है। आपके अपने सदर Pakistan ने कल ही जो ट्वीट की है, उस ट्वीट में सदर Pakistan कहते हैं कि Pakistan की उभरती मईशत को दो खतरात लाहिक हैं। एक Afghanistan में बदअमनी, जिस पर हमें उम्मीद है कि तालिबान और उनके हमवतनों को अमन और आश्ती नसीब होगी। ये it's just like invading, ये आप एक अपने एक पड़ोसी मुल्क पे हमले की तरफ एक कदम है। ये इस तरह है जिस तरह आप एक पड़ोसी मुल्क पर हमलावर हो रहे हो और वहां पर जो दहशतगर्द कुव्वतें उनकी हुकूमत के साथ, उनके स्टेट के साथ लड़ रहे हो, आप उनको यहां से सपोर्ट कर रहे हो।
तालिबान को सपोर्ट Pakistan ये जानकर भी करता है कि खुद उसके लिए भी Afghanistan के बिगड़े हालात भारी पड़ जाएंगे। Pakistan के साथ Afghanistan की लंबी सीमा है और जिस तरह से खून खराबा हो रहा है उसमें शरणार्थियों का संकट आएगा। Pakistan भी खून खराबे से बच नहीं सकता, वो भी आतंक की चपेट में फिर से आएगा। इसके बावजूद अगर Pakistan तालिबान का समर्थन कर रहा है तो उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि तालिबान का राज जाने से उसका जो दबदबा Afghanistan में चला गया था वो अब तालिबान के आने से वापस आ जाएगा।
आज तक ब्यूरो।
अब हम आपको जम्मू कश्मीर में LAC की शांतिपूर्ण बॉर्डर रिपोर्ट दिखाएंगे। ये रिपोर्ट सीज फायर के 5 महीने बाद LAC के हालात की पहली रिपोर्ट है, जिसे तैयार करने के लिए आज तक की टीम ने पूंछ सेक्टर में LAC का सफर किया, जहां 24 फरवरी को सीज फायर समझौते के बाद से अब तक एक भी गोली नहीं चली है। भारतीय सेना ही नहीं बल्कि LAC से सटे गांव वालों के लिए ये एक लाइफ टाइम अनुभव है और ये अनुभव उन्होंने आज तक के साथ शेयर किया है। यहां के लोगों ने पहली बार LAC पर रहने के बावजूद इतना सुकून महसूस किया है। LAC से बॉर्डर रिपोर्ट आपने कई बार देखी होंगी, लेकिन अब आप जो बॉर्डर रिपोर्ट देखेंगे वो सबसे अलग है, क्योंकि ये LAC पर फायरिंग फ्री यानी गोलीबारी से मुक्त बॉर्डर रिपोर्ट है।
LAC पर सीज फायर के 100 से ज्यादा दिन बीत चुके हैं और इस दौरान LAC पर गोलीबारी की आवाजें खामोश हो चुकी हैं। भारतीय सेना को वक्त मिला है आतंकवादी घुसपैठ को रोकने की अपनी क्षमताओं को बढ़ाने का। आज तक की टीम जब LAC पर पहुंची तो भारतीय सैनिक आतंकी घुसपैठ रोधी मिशन की मॉक ड्रिल कर रहे थे, क्योंकि LAC पर सीज फायर के बाद आतंकी घुसपैठ में कमी जरूर आई है, लेकिन पूरी तरह खत्म नहीं हुई है।
फरवरी से सीजफायर अग्रीमेंट भारत और Pakistan के बीच हुआ हुआ है और तब से काफी हद तक शांति बनी रही है लाइन ऑफ कंट्रोल पर। ना Pakistan की तरफ से ना भारत की तरफ से फायरिंग हुई है या शेलिंग हुई है। हालांकि जिस इलाके में हम हैं यहां पर बहुत ज्यादा शेलिंग और फायरिंग हुआ करती थी, लेकिन भारतीय सेना के लिए इन्फिल्ट्रेशन को रोकना अभी भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, एक चुनौती है। और इस वक्त जो हम देख रहे हैं वो एक काउंटर इन्फिल्ट्रेशन पेट्रोल पार्टी है जो कि एक ड्रिल कर रही है, ये अपने आप को पूरी तरह से तैयार रखने के लिए कि कैसे इन्फिल्ट्रेशन को रोका जाए।
फरवरी में LAC पर सीज फायर के ऐलान के बाद एक भी गोली नहीं चली है, लेकिन आगे भी नहीं चलेगी इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि Pakistan पर किसी को भरोसा नहीं। सीमा पर सीज फायर जरूर है, लेकिन Pakistan के दिमाग में अभी भी भारत से दुश्मनी के गोले फट रहे हैं। पाकिस्तानी सेना कश्मीर में आतंकियों को ड्रोन के जरिए हथियार सप्लाई कर रही है। पाकिस्तानी सेना ने LAC के पार आतंकी लॉन्च पैड्स पर आतंकियों का जमावड़ा लगा दिया है, इसलिए कोई नहीं जानता कि Pakistan की तरफ से कब कोई गोला आए और एक बार फिर LAC की शांति भंग हो। लिहाजा LAC पर भारतीय सेना की मुस्तैदी में कोई कमी नहीं है।
जम्मू एयरफोर्स स्टेशन पर ड्रोन अटैक के बाद भारतीय सेना के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है किस तरह से ड्रोन्स का सामना किया जाए। यही कारण है कि भारतीय सेना अपनी क्षमता को बढ़ा रहा है ड्रोन्स से लड़ने के लिए, क्योंकि इस तरह की इनपुट्स बार बार आने वाली हैं कि आगे आने वाले समय में जैसे जैसे सीज फायर रहेगा ड्रोन अटैक्स के चांसेस भी बढ़ जाएंगे।
Pakistan कब तक सीज फायर मानेगा ये कहना मुश्किल नहीं है, नामुमकिन है। लेकिन ये सीज फायर सीमा से सटे गांवों में रहने वाले लोगों के लिए किसी वरदान से कम नहीं। LAC पर रिपोर्टिंग के दौरान ऐसे ही एक गांव में आज तक की टीम पहुंची, जहां के रहने वाले लोगों को याद भी नहीं है कि आखिरी बार इतना चैन और सुकून उन्होंने कब महसूस किया था।
लाइन ऑफ कंट्रोल के आसपास लोगों की जिंदगी बेहद मुश्किल होती है। इनके घरों के आसपास, इनके घरों पर सालों से गोले गिरते आए हैं जब भी शेलिंग हुई है। कुछ महीनों में एक राहत जरूर है जब से सीज फायर अग्रीमेंट है, लेकिन अभी भी इनका भविष्य कैसा होने वाला है इनको कोई अंदाजा नहीं है।
अभी तो चलो ठीक है, तकरीबन ये जिस टाइम से जंगबंदी हुई है ठीक है, थोड़े आराम से बच्चे भी रह रहे हैं, हम भी रह रहे हैं माल मवेशी। लेकिन पहले जब जंगबंदी फैर होता था बहुत हमको तकलीफ थी, बच्चे डरते थे, कोई उधर भागता है, कोई उधर भागता है, गोला आ गया, गोला आ गया। जहाँ जो लोग शहरों के बीच बातें करते हैं बैठकर तो उनको क्या पता है बॉर्डर की ज़िंदगी कैसी है। बॉर्डर के ऊपर फायरिंग के बीच एक दिन आए तो उनको पता चल जाए कि बॉर्डर किसको बोलते हैं, फौज कैसे कर रही है और सिविलियन कैसे रह रहे हैं।
LAC पर बसे गांवों का ये चैन, ये सुकून कब तक रहेगा वो खुद नहीं जानते, लेकिन ये उस तूफान के बाद की शांति है जो उन्होंने 2 साल तक लगातार झेला है। 2003 में हुए सीज फायर समझौते के बाद 17 वर्षों के इतिहास में साल 2020 में LAC पर पाकिस्तानी सेना ने सबसे ज्यादा 4700 बार सीज फायर तोड़ा, जिसकी निशानियां LAC पर सटे गांवों में बने घरों की दीवारें दे रही हैं और इन घरों में रहने वाले लोगों के दिलो दिमाग में वो यादें ताजा हैं।
क्या दिक्कतें हैं लोगों की? शेलिंग यहाँ बहुत होती थी,
शेलिंग होती है सर, यहाँ पे है दिक्कत है सर, क्या करेंगे,
घरों पे आपके आके भी क्या शेल गिर जाते थे?
गिरते हैं सर, बिल्कुल बिल्कुल गिरते हैं सर।
थोड़ा बताएंगे उसके बारे
यहाँ पे हमारे घरों के आसपास, घरों के ऊपर सर यहाँ पे बहुत दिक्कतें आती हैं। उस टाइम हम फिर ये नहीं सोचते हैं कि हम मरेंगे या जिएंगे या कुछ भी, जिस टाइम शेलिंग शुरू होती है सर यहाँ पे बहुत दिक्कतें आती हैं सर।
सीज फायर बंकर्स वगैरह भी बने हुए हैं उनका।
सीज फायर बैंकर सर बने हुए हैं, लेकिन कुछ बने सर, कुछ बने नहीं। तो अभी जब जो बने हुए सर उनमें पानी आ रहा है सर, क्या करेंगे। इसलिए फिर सर अपने अपने घरों में सर बैठे रहते हैं।
21 साल के शौकत मोहम्मद सेना में पोर्टर का काम करते थे, लेकिन अब नहीं कर पाते क्योंकि पाकिस्तानी सेना की बॉर्डर एक्शन टीम ने घात लगाकर उनकी टीम पर हमला किया। शौकत ने अपनी आंखों से पाकिस्तानी सेना का वो क्रूर चेहरा देखा है जिसमें उनके 2 पोर्टर साथियों की निर्मम हत्या हुई।
शौकत, आप पोर्टर का काम करते थे आर्मी के साथ, बताएंगे कि कैसे आपको चोट आई थी, आपके पैर में ये कैसे हुआ?
हम फौज के साथ, भारतीय सेना के साथ काम करते थे। 10 जनवरी 2020 को हमारे साथ ये हमला हुआ। 10 पोटराम सुबह 8 बजे यहाँ से काम पे निकले सामान उठा के, तो भारतीय जो बैट एक्शन वाले थे, ये Pakistan के बैट एक्शन वाले थे, तो अपने ये बॉर्डर इलाका में बैठे हुए थे, जंगल में बैठे हुए थे। तो हमारे ऊपर जब उन्होंने हमला किया, दो बंदे शहीद कर दिए, गर्दन लेके एक की काट के, तो मेरी टांग में उसने गोली मार दिया।
ये सब आपके सामने हुआ, गर्दन काटना और ये सब?
ये सब मेरे सामने हुआ।
पाकिस्तानी सेना LAC पर किस हद तक गिर सकती है, ये इन लोगों के चेहरे देखकर ही पता चल जाता है जो पाकिस्तानी सेना की दरिंदगी का शिकार हुए हैं। पाकिस्तानी गोलीबारी में इनके बचने का एक ही सहारा होता है, ऐसे कम्युनिटी बंकर।
हम इस वक्त एक बंकर के अंदर हैं जो कि लाइन ऑफ कंट्रोल के एक गांव पर बनाया गया है। इस तरह के बहुत सारे बंकर्स हाल ही में बनाए गए हैं। हालांकि यहाँ के लोगों का कहना है कि 10-15 नए ऐसे बंकर बने हैं, लेकिन और इस तरह के बंकर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि जब शेलिंग होती थी तो एक साथ बहुत से गोले इनके घरों पर पड़ते थे और इस तरह की शेलिंग हर रोज होती थी और इसके चलते यहाँ के लोगों की ज़िंदगी बहुत ज़्यादा मुश्किल रहती है। इस तरह के जो बंकर हैं वो 50 से 60 लोगों को अंदर रख सकते हैं और अगर ज़रूरत पड़े तो और लोग भी इसमें आ सकते हैं।
आखिरकार 5 दिन की देरी से ही सही, लेकिन मानसून ने पूरे देश को चारों तरफ से घेर लिया है। मंगलवार को दिल्ली में मानसून की पहली बारिश हुई, जिसके बाद मौसम विभाग ने मानसून के दिल्ली आगमन की पुष्टि कर दी, लेकिन इसके साथ ही मानसून की तबाही का सालाना एल्बम और सिस्टम का भूस्खलन पूरा देश देख रहा है। इस बार मानसून दिल्ली में सबसे अंत में आया। मानसून 16 दिन की देरी से दिल्ली पहुंचा। ये पिछले 19 साल में दिल्ली में सबसे देरी से हुई मानसून की दस्तक है, लेकिन यह दस्तक कितनी जबरदस्त है इसकी तस्वीरें आप देख रहे हैं। 5 जुलाई को मौसम विभाग ने 10 जुलाई तक दिल्ली में मानसून आ जाने का पूर्वानुमान लगाया था, जो गलत साबित हुआ। इसके बाद 13 जुलाई को अनुमान लगाया कि 15 जुलाई को मानसून दिल्ली में दस्तक दे देगा, लेकिन अनुमान से एक दिन पहले यानी 14 जुलाई को मानसून दिल्ली पहुंच गया। दिल्ली एनसीआर में आज लगातार दूसरे दिन तेज बारिश हुई। इससे लंबे समय से गर्मी और उमस से परेशान लोग राहत में नजर आए, लेकिन तेज बारिश की मुसीबतों का वार्षिक एपिसोड भी शुरू हो गया। भारत में मानसून की अवधि 1 जून से 30 सितंबर तक मानी जाती है, जिसकी शुरुआत केरल से होती है। मौसम विभाग के 1 जून से 14 जुलाई तक के मानसून ट्रैकर के अनुसार देश में अब तक सामान्य से 5% कम बरसात रिकॉर्ड की गई है।
रायलसीमा, पुडुचेरी में इस बार अब तक सामान्य से 60% तक ज्यादा बारिश हो चुकी है। कर्नाटक, तेलंगाना, मराठवाड़ा, मध्य महाराष्ट्र, कोंकण, गोवा और बिहार सहित 5 राज्यों में अब तक 20 से 59% ज्यादा बरसात दर्ज की गई है। 17 राज्यों में मानसून के दौरान सामान्य बरसात रिकॉर्ड की गई है, जिनमें पूर्वी उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पश्चिम राजस्थान, असम, मेघालय और सिक्किम जैसे राज्य शामिल हैं। 12 राज्यों में सामान्य से कम बरसात दर्ज हुई, जिनमें पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात समेत 12 राज्य हैं जहां 20 से 59% तक कम बरसात हुई है। इस वक्त पूरे देश में मानसून छाया हुआ है, जिसके भीषण असर की तस्वीरें आपने देखी। आने वाले दिनों में ऐसी और भी तस्वीरें देखने को मिलेंगी, जिसको लेकर मौसम विभाग ने अलग अलग राज्यों को चेतावनी भी जारी की। कोंकण, गोवा और मध्य महाराष्ट्र के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया है। गुजरात, कर्नाटक के कुछ हिस्सों और असम के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है और मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों और केरल के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है।